अमृतसर में आपको बता दें कि धमाकों के बाद अलर्ट जारी कर दिया गया है। अभी तक पांच लोगों को यहां से गिरफ्तार किया गया है। स्वर्ण मंदिर के पास आपको बता दें कि एक और धमाका देखा गया। सूचना पाकर मौके पर फोरेंसिक टीम पहुंची। देर रात धमाके से अफरा तफरी का माहौल पूरे इलाके के अंदर देखा जा रहा है। पांच दिन में ये तीसरी बड़ी घटना है, तीसरी बार ऐसा है कि अमृतसर में ये धमाका हुआ है। और आपको बता दें कि फिलहाल इस पूरी घटना के बाद पूरे इलाके के अंदर हाई अलर्ट घोषित किया गया है। छावनी में तब्दील पूरा इलाका कर दिया गया है। अमृतसर में धमाकों के बाद फिलहाल अलर्ट है। अभी तक पांच लोगों की गिरफ्तारी यहां पर की गई है प्रशासन की तरफ से। स्वर्ण मंदिर के पास ये एक और धमाका देखा गया है। किस तरीके से आपको बता दें कि ये तीसरा बड़ा जो घटना है, तीसरा बड़ा धमाका है वो यहाँ पर देखा गया। देर रात ये धमाका हुआ। जिस वक्त ये घटना घटी उस पूरी घटना के बाद पूरे इलाके के अंदर अफरा तफरी का माहौल मच गया, क्योंकि अमृतसर के आसपास के पूरे क्षेत्र के अंदर हजारों की संख्या में लोग मौजूद हमेशा रहते हैं। तो स्वर्ण मंदिर के पास ये एक और धमाका देखा गया है। सूचना मिलने पर मौके पर फोरेंसिक की टीम पहुंची है, जांच वहां पर की जा रही है। किन कारणों से, किस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया। पांच दिन में ऐसा तीसरी बार है जब अमृतसर के आसपास, स्वर्ण मंदिर के आसपास इस तरीके की जो बड़ी घटना है वो निकलकर सामने आई है। पांच लोगों को हालांकि गिरफ्तार यहां पर पुलिस की तरफ से किया गया है। किस तरीके से इन पांच लोगों का कनेक्शन कहीं ना कहीं इन सभी घटनाओं से है, ये पुलिस की तरफ से भी जानकारी नहीं है। देर रात लेकिन एक बार फिर से अमृतसर के आसपास के इलाके में ये तीसरी बड़ी घटना घटी।
ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਮਤਲਬ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਵਾ ਬੰਬ ਦਾ।
ਕਿੱਥੇ ਕਰਕੇ?
ਆ ਰਾਮਦਾਸ ਸਰਾਂ ਦੇ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਗਲਿਆਰੇ ਲਾਗੇ, ਗਲਿਆਰੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਵਾਲੇ ਮਤਲਬ ਹੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕੀ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਵੇਖਣ ਕਿ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮਤਲਬ ਧਮਾਕੇ ਦਾ।
ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ?
ਆਵਾਜ਼ ਜਦੋਂ ਦੀਵਾਲੀ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਟਾਕੇ ਲਾ ਲਓ ਚੱਲਦੀ ਆ, ਉਨੀ ਕੁ ਆਵਾਜ਼ ਹੈਗੀ ਸੀ।
ਸਿੰਗਲ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਸੀ?
ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਸੀ ਤੇ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਸੀ ਤੇ ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਵਾ ਇਹਨੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮਤਲਬ ਲੋਕੀ ਹੋਰ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਦੇ ਸੀ ਹੋਟਲਾਂ ਵਾਲੇ। ਤੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਪੱਥਰ ਜਿਹਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਤੇ ਪ- ਇੱਕ ਉੱਥੇ ਪੱਥਰ ਜਿਹਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਤੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਤਲਬ ਬੰਬ ਜਿਹਾ ਮਤਲਬ ਜੋ ਵੀ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਦਾ ਸੀ।
ਤੇ ਮਤਲਬ ਮਾਹੌਲ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ?
ਮਤਲਬ ਲੋਕੀ ਜਿਹੜੇ ਸਹਿਮੇ ਦੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਵਾਲੇ ਉਹ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ।
ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਆਈ ਹੈ?
ਪੁਲਿਸ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਈ ਭਾਜੀ।
ਇੱਕ ਇੱਕ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਧਮਾਕੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਹੈ?
ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਧਮਾਕੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਇੱਕੋ।
ऐसे है कि रात को मैं इसी अ, सराय में रात को रुका था, तो अ, कोई सब कुछ नॉर्मल चल रहा था। रात को एक बहुत जोर का धमाका हुआ और उस धमाके को सुनकर मैं उठा और मैंने टाइम देखा, रात को लगभग बारह बज के दस मिनट का टाइम था और सारी रात ठीक गुजरी। और सुबह कुछ पुलिस वाले आए तो उन्होंने कमरा नंबर 225 से एक लड़का और एक लड़की को जो है वो बरामद किया। तो मैंने सोचा कोई शायद दूसरा कोई नॉर्मल मामला होगा, बाद में पता लगा तो उनके पास से बम बरामद हुए हैं। ये मैंने देखा जी।
हमारे को रात को 12 बजे के आसपास, सवा बारह के आसपास यहाँ पे इंटीमेशन आई थी कि यहाँ पे एक loud sound has been heard. It is suspected that there is a possibility कि एक एक्सप्लोजन और हुआ है, बट बिकॉज अभी अंधेरा है और ये इस बिल्डिंग के पीछे हुआ है, वहाँ पे अभी तक एक कंफर्म नहीं हो पाया है गया कि whether it is a blast और और कोई और इंसिडेंट है। Our FSL team is on the spot, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ वेरीफाई कर रहे हैं and as a part of the precautionary measures, as part जो हमारी इन्वेस्टिगेशन है, हम सस्पेक्ट्स को राउंड अप कर रहे हैं, लोगों को वेरीफाई कर रहे हैं, पूछताछ कर रहे हैं। Investigation is on. थोड़ी देर बाद जैसे ही हमारे पास पिक्चर क्लियरली इमर्ज होगी, I will engage with you और आपको ब्रीफ करेंगे।
और ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता ईशा ठाकुर मेरे साथ जुड़ गई हैं। ईशा, फिलहाल किस तरीके से ये लगातार घटनाएं निकलकर सामने आ रही है और एक बार फिर से अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के आसपास ये तीसरी बड़ी घटना है, क्या कुछ फिलहाल पुलिस प्रशासन कह रहा है, इन घटनाओं के पीछे के कारण क्या है और यदि ऐसा हो रहा है तो किन कारणों से हो रहा है, क्या इंटेलिजेंस जो एजेंसियां हैं वो इस बात की जानकारी नहीं जुटा पाई हैं?
बिल्कुल विशाखा, तभी बार-बार पुलिस पर और सुरक्षा एजेंसियों पर ये सवाल उठाए जा रहे हैं कि आखिरकार जब पहला धमाका हुआ था 6 मई को रात साढ़े ग्यारह बजे, उसके बाद दूसरा धमाका होता है 8 मई को सुबह साढ़े छह बजे, सवा छह और साढ़े छह बजे के बीच में।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इन दो घटना की अगर बात करें 6 मई और 8 मई को, उस दौरान हालांकि 6 मई को पुलिस ने ये माना नहीं था कि ये आईईडी ब्लास्ट है। 8 मई को डीजीपी गौरव यादव जरूर कहते हैं मीडिया के समक्ष की कम तीव्रता वाला जो ये बम धमाका हुआ है हुआ है।
जी। हम्म।
फॉरेंसिक टीम मौके पर पहुंच जाती है, एनआईए पहुंच जाती है, एनएसजी पहुंच जाती है, लेकिन उसके बाद आज सुबह जिस तरीके से सूचना मिलती है कि एक और धमाका हुआ है, जो आज की घटना है विशाखा, वो अमृतसर में जो श्री गुरु रामदास सराय है, जो गोल्डन टेम्पल का जो लंगर हॉल है, ठीक उसके पीछे ये धमाका हुआ है।
जी। हम्म। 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 हम्म।
तो अपने आप में बहुत बड़ी सवाल, बड़ा सवाल ये छोड़ता है कि जब 6 मई और 8 मई को गोल्डन टेम्पल के करीब करीब 100 मीटर की दूरी पर हेरिटेज स्ट्रीट में धमाका होता है, तो पुलिस की तरफ से उसे उस वक्त जो है पुख्ता इंतजामात वहां पर क्यों नहीं किए गए, क्यों कड़े इंतजामात के चलते जांच को पुख्ता से क्यों नहीं किया गया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
हालांकि सुरक्षा एजेंसियां मौके पर पहुंच जाती है, फॉरेंसिक टीम मौके पर पहुंच जाती है।
हम्म।
अभी आधे घंटे बाद जो पंजाब के डीजीपी हैं गौरव यादव अमृतसर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, लेकिन उससे पहले उन्होंने ट्वीट करके ये जानकारी जरूर दी गई दी है कि अमृतसर मामले में अभी तक 5 लोगों की गिरफ्तारी हुई है और ऐसे में आ, मामला सुलझा लिया गया है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
लेकिन अब देखना ये होगा जो आज घटनाक्रम हुआ है, पुलिस कमिश्नर मौके पर मौजूद हैं नौनिहाल सिंह जो कि पुलिस कमिश्नर अमृतसर हैं।
हम्म। लेकिन ईशा, यदि आज ये बात डीआईजी कह रहे हैं कि मामला सुलझा लिया गया है, तो इससे पहले की जो दो घटनाएं हुई हैं उनमें चुप्पी क्यों साधी गई? और आज यदि खुलासा किया गया तो देखिए कितनी बड़ी घटना हो सकती है, क्योंकि स्वर्ण मंदिर के आसपास का जो पूरा इलाका है हम उसमें देखते हैं देश नहीं बल्कि विदेशों से भी श्रद्धालु वहां पर पहुंचते हैं, हजारों लाखों की संख्या में वो पूरा एरिया हम कह सकते हैं कि लोगों की भीड़ से भरा हुआ रहता है, तो बड़ा हादसा वहां पर हो सकता है। किस तरीके से फिलहाल जो एहतियात है वो पुलिस प्रशासन को बरतने होंगे?
बिल्कुल, देखिए अभी पुलिस की तरफ से सीसीटीवी जो कैमरे हैं वो सभी तरफ लगाए जा रहे हैं।
हम्म।
गोल्डन टेम्पल के जो पूरा हेरिटेज स्ट्रीट है वहां पर हालांकि लगे हुए हैं और भी वहां पर लगाए जा जा रहे हैं गोल्डन टेम्पल के एरिया में। लेकिन एक फुटेज जो है सीसीटीवी फुटेज इस वक्त punjab पुलिस को बरामद हुई है, जिसमें दो संदिग्ध देखे जा सकते हैं।
हम्म।
पुलिस का मानना है कि उनमें से एक युवक ने जो विस्फोट है वो हेरिटेज स्ट्रीट के, के पास किया था। और यहाँ पर अभी तक जो जानकारी मिल रही है, जो विस्फोट भी अमृतसर में हुए हैं दो हेरिटेज स्ट्रीट के पास और एक आज सुबह सवा बारह बजे की घटना बताई जा रही है, उसमें जो पटाखे होते हैं उसके अंदर का जो बारूद होता है उसे विस्फोट के तौर पर इस्तेमाल किया गया है।
जी। जी।
पुलिस की तरफ से फिलहाल पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें एक दंपति भी है, नवविवाहित जोड़ा है, जो कि उसी सराय में रह रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल, क्योंकि पुलिस ये पहले भी कहती आई है विशाखा की देश विरोधी जो ताकतें हैं वो देश के भीतर ही इस वक्त पनप रही है।
हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म। बिल्कुल।
तो पुलिस को, पुलिस के लिए भी बड़ा मुश्किल है कि जो लोग नतमस्तक होने आते हैं गोल्डन टेम्पल में, उन्हीं की तरफ से इस तरीके का अंजाम दिया जा रहा है।
हम्म। बिल्कुल।
हाल फिलहाल अभी तक जो जानकारी मिल रही है, जिस सराय में वो लोग रुके हुए थे, गोल्डन टेम्पल में नतमस्तक होने आए थे, उनकी तरफ से ही इस घटना को अंजाम दिया गया है।
हम्म। जी। हम्म।
पांच लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, इसमें एक दंपति भी है जो नवविवाहित जोड़ा है, वो वहीं श्री गुरु रामदास सराय जो बनाया गया है, ये सराय उनके लिए बनाया गया है जो गोल्डन टेम्पल में नतमस्तक होने आते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
अब जो दंपति पकड़ी गई, जो पकड़े गए हैं वो एसजीपीसी ने पकड़े हैं और एसजीपीसी ने उन्हें पुलिस के हवाले किया है और उस, उनसे कुछ संदिग्ध वस्तुएं बरामद हुई है, जिसमें कहा जा रहा है कि कुछ इंजेक्शन और कुछ विस्फोटक सामग्री भी बरामद हुई है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे में क्योंकि पुलिस को भी ये पता लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है कि लाखों संख्या में श्रद्धालु पर्यटक इस स्थल पर पहुंचते हैं, तो कैसे एक एक की जानकारी जुटाई जाए।
जी। बिल्कुल।
लेकिन क्योंकि सरहदी इलाका है, जब पहला विस्फोट हो चुका था तो पुलिस को उसी वक्त चौकन्ना हो जाना चाहिए था, सतर्क होना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
हालांकि पुलिस ने फ्लैग मार्च जरूर निकाला था ताकि जो लोग हैं वहां के, उनके मन में भय का माहौल ना हो।
हम्म।
लेकिन अपने आप में बहुत बड़ी बात, छह तारीख को होता है विस्फोट, फिर आठ मई को होता है, उसके बाद आज देर रात सवा बारह बजे की घटना बताई जा रही है जब इस तरीके का विस्फोट हुआ।
जी। जी। जी।
और आज का जो विस्फोट है वो लंगर हॉल के पास हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में अब जो जानकारी है, क्योंकि पुख्ता जानकारी तो डीजीपी गौरव यादव खुद ही देंगे, जो थोड़ी ही देर बाद अमृतसर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
बिल्कुल ईशा, और देखिए ये भी कहीं ना कहीं जो चीजें हैं वो अभी तक जो आप जानकारी दे रही हैं उससे निकलकर सामने आया है कि कहीं ना कहीं जो अंदर के लोग हैं वहीं से सेंधमारी की गई है, तभी इतनी बड़ी घटना को इस इलाके के अंदर अंजाम देना मुमकिन है।
ग्यारह बजे का समय तय है, तो ऐसे में पूरी जानकारी।
यानी कि punjab के अंदर अशांति फैलाना और कहीं ना कहीं माहौल को बिगाड़ना इन तमाम तरीके की घटनाओं के पीछे का कारण है।
बिल्कुल, देखिए, क्योंकि लगातार यही कहा जा रहा है कि पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में क्योंकि आतंकी संगठन इस वक्त पनप रहे हैं, आईएसआई की अगर बात करें, लगातार वो इस फिराक में कि किस तरीके से पंजाब के जो भोले भाले लोग हैं उन्हें अपने संपर्क में लाया जाए, उनके जरिए पंजाब का माहौल खराब किया जाए, उसके तहत पूरे देश भर में अशांति फैलाई जाए।
जी। हम्म।
तो ऐसे में आरोप पाकिस्तान पर भी लग रहे हैं जो आतंकी संगठन है।
हम्म।
अब खुलासा जरूर होगा कि जिनकी तरफ से इस घटना को अंजाम दिया गया है, जो पंजाब के लोग हैं, जो दंपति पकड़े गए हैं, वो पंजाब के गुरदासपुर के ही रहने वाले हैं।
हम्म। जी।
ऐसे में आखिरकार वो किसके संपर्क में थे, किसके लिए वो काम कर रहे थे, अब देखना ये होगा। लेकिन पुलिस पहले ही, क्योंकि ये कहती आई है, सुरक्षा एजेंसियां भी जो देश के अंदर ही भीतर ही लोग हैं वो ही देश विरोधी ताकतों को कहीं ना कहीं बढ़ावा दे रहे हैं। तो ऐसे में हो सकता है कि जो लोग पकड़े गए हैं इससे आगे लिंक और मिले पुलिस को और तार आगे और जुड़े और जितने भी और भी खुलासे हो सके।
हम्म।
लेकिन ये कोशिश पुलिस की तरफ से जरूर कहा गया है कि ये जो विस्फोट है वो इसलिए करवाए गए थे ताकि डर का माहौल लोगों के अंदर पैदा किया जा सके और पंजाब में अशांति फैलाई जा सके।
जी।
लेकिन अपने आप में बड़ा सवाल कि एनआईए, एनएसजी जैसे अगर सुरक्षा एजेंसियां पंजाब में इस वक्त मौजूद है तो फिर तीसरी बार ये धमाका किस तरीके से हुआ, क्यों पूरे एरिया की छानबीन पहले से क्यों नहीं की गई, जबकि पुलिस लगातार फ्लैग मार्च भी निकाल रही थी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
क्या वो नाममात्र का फ्लैग मार्च था, ये भी सवाल खड़ा होता है।
जी। हम्म।
लेकिन डीजीपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस थोड़ी देर में होने वाली है, उसके बाद ही खुलासा होगा कि जो लोग भी पकड़े गए हैं, एक नवविवाहित युवक और युवती पकड़े गए हैं, उनसे बरामद भी कई सामग्री हुई है, विस्फोटक सामग्री।
हम्म। हम्म। जी।
आगे इसके तार कहाँ कहाँ जुड़ते हैं ये देखने वाली बात होगी। लेकिन अमृतसर जैसा एरिया जो कि सरहदी एरिया है, बॉर्डर के साथ पड़ता है और लाखों लोग वहां पर, पर्यटन स्थल भी है और धार्मिक स्थल भी है, तो लाखों की संख्या में रोजाना वहां पहुंचते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो अगर कोई बड़ा धमाका होता तो जानी माली नुकसान हो सकता था।
और देखिए ईशा, सवाल ये भी है कि आखिरकार देखिए पंजाब की जो लॉ एंड ऑर्डर की जो व्यवस्था है और जो कानूनी व्यवस्था है, जो सुरक्षा की व्यवस्था है, उस पर अब तमाम तरीके के सवाल भी खड़े हो रहे हैं। वो चाहे खालिस्तान का मुद्दा है, वो चाहे हम बॉर्डर पार से आने वाली नशे की खेप का मुद्दा है, लगातार बढ़ते हुए नशे का मुद्दा है, यानी कि वो पंजाब जो कहीं ना कहीं भारत की हम कहते हैं कि शान के तौर पर जाना जाता है, उसको देश विरोधी ताकतें कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि बदनाम करना चाहती है, उसको खत्म करना चाहती है, वहां के युवाओं को बरगलाने का कार्य कर रही है और तमाम तरीके की घटनाएं पिछले कुछ दिनों से पंजाब के अंदर इस तरीके की घट रही हैं।
बिल्कुल, क्योंकि जो पंजाब है संवेदनशील राज्य इसीलिए कहा जाता है, भारत पाक अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है एक साथ, और पंजाब वो राज्य है जो, जो आतंकवाद के दौर से गुजरा है, उभरा है, लेकिन उसके बाद दोबारा से उस दौर की तरफ बढ़ना अपने आप में एक चिंता का विषय है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
पहले खालिस्तानी जो ताकतें हैं वो पनपती हैं।
हम्म।
अमृतपाल जैसा शख्स जो कि पंजाब से ही ताल्लुक रखता है, दुबई के से वापस लौटता है और यहाँ पर खालिस्तानी मुहिम छेड़ने की कोशिश करता है।
जी।
उसकी तरफ से अमृतसर में ही वो रेंज बनाई गई थी, फायरिंग रेंज, जिसमें वो ट्रेनिंग दे रहा था किस तरीके से पंजाब में अशांति फैलाई जाए।
हम्म।
और उसके बाद अमृतसर में ही इस तरीके की घटना होना, वो भी गोल्डन टेम्पल के समीप, अपने आप में एक कई सवाल खड़े करता है। और पंजाब एक संवेदनशील राज्य इसलिए भी माना जाता है, आतंकवाद का बुरा दौर पंजाब ने देखा है और किस तरीके से यहाँ पर खून की नदियाँ एक तरीके से बह गई थी।
हम्म। हम्म।
और यही वजह है कि अब लगातार स्टेटमेंट जारी हो रही है। भारतीय जनता पार्टी ये कह रही है कि जो बुरा दौर पंजाब पहले देख चुका है उस दौर की तरफ ना ना गुजरे और जो लोग हैं उन्हें ना भड़काए।
जी।
सिखों को भड़काने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है ताकि हिंदू सिख को आपस में लड़ाया जाए, भाईचारा जो है आपस में ना बना रहे और अशांति फैलाई जाए, पंजाब के जरिए देश भर का माहौल खराब किया जाए।
हम्म। जी।
ऐसी मंशा आतंकी संगठन की है और कोशिश कहीं ना कहीं बरगलाने की पंजाब को युवा युवाओं को की जा रही है।
बिल्कुल। बिल्कुल। देखिए बिल्कुल, और ये मंशा साफ जाहिर है, लेकिन यहाँ पर जरूरत है तो उन तमाम मंशाओं को, उन तमाम चीजों को फेल करने की और उनसे कहीं ना कहीं पंजाब को बचाने की। देखना है आगे क्या कुछ डीजीपी की तरफ से इस पूरे मामले को लेकर कहा जाता है। फिलहाल तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।